अस्सलाम वालेकुम डियर फाल्कन्स बेटा कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। थ्री क्लास मुझे उम्मीद है आपने अपने पिछले लेक्चर को अच्छे तरीके से सुना होगा। क्वेश्चन आंसर को नीटली अपनी नीट कॉपीज पे लिखा होगा और मैम को अपना होमवर्क भी सेंड किया होगा। वेरी गुड आज हमारा साइंस का लेक्चर नंबर फिफ्टीन है। जल्दी से अपनी साइंस की बुक्स लें ताकि हम लोग अपने लेक्चर की तरफ चलें। थ्री क्लास अपने पिछले लेक्चर में हमने पेज नंबर फिफ्टी थ्री की हाफ रीडिंग की थी। आज हम लोग पेज नंबर फिफ्टी थ्री के नेक्स्ट हाफ रीडिंग करेंगे तो रीडिंग स्टार्ट करते हैं। मुझे उम्मीद है आप लोग मेरे साथ साथ रीडिंग करेंगे। Switch switch the switch is the device switch एक ऐसा आला है विच इज़ यूज्ड जिसको इस्तेमाल किया जाता है टू स्टॉप रोकने के लिए और continue the flow of current current को रोकने के लिए या फिर उसको जारी रखने के लिए। स्विच एक ऐसा आला है जो कि करंट के बहाव को रोकने या फिर जारी रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। When the switch is in off position जब स्विच बंद किया जाता है the circuit is open circuit खुला है एंड नो करंट फ्लोज जब स्विच बंद कर दिया है तो करंट तो सर्किट खुल गया है, इसलिए कोई भी करंट बीच में से नहीं फ्लो हो सकता। When the switch is on position is on position जब स्विच को बंद कर दिया जाता है, यानी ऑन कर दिया जाता है the circuit is closed and current flows circuit बंद हो गया है और करंट इस पूरे सर्किट से गुजर सकता है। The switch is in off position the circuit is open उन्होंने कहा जब स्विच ऑफ पोजीशन पे है तो सर्किट खुला हुआ है। जब आप अपने घर में स्विच ऑन करते हो तो आपकी वो चीज़ ऑन हो जाती है। लाइक आपने टीवी का स्विच प्लग जो है वो लगाया है स्विच के अंदर, आपने स्विच को ऑन किया है, सॉकेट के अंदर प्लग लगा के स्विच ऑन किया है, आपका टीवी चल जाएगा क्योंकि आपका जो इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो है ना, जो उसका पाथ है वो कंप्लीट हो गया है। जब आप उस स्विच को बंद कर देंगे या प्लग को निकाल लेंगे तो आपका सर्किट ब्रेक हो जाएगा, लाइक टूट जाएगा, इसीलिए करंट फ्लो नहीं होगा, वो चीज़ नहीं चल सकेगी। ठीक है, अब नेक्स्ट पेज पे पेज नंबर 54 पे सर्किट ब्रेकर। सर्किट ब्रेकर नाम से पता लग रहा है कोई ऐसी चीज़ जो कि सर्किट को तोड़ देती है। ये एक ऐसा आला है कि जब ज़रूरत से ज़्यादा करंट इसमें से गुजरेगा ना, यानी मेन्स इलेक्ट्रिसिटी से हमारे घर में जो करंट आता है ना, उसे सर्किट ब्रेकर कंट्रोल कर रहा है। जब ज़रूरत से ज़्यादा करंट इसमें से गुजरेगा तो ये सर्किट को ब्रेक कर देगा, बजाय कि कोई नुकसान उठाए, कोई चीज़ ख़राब करने के, ये सर्किट को ब्रेक कर देगा हमारी सेफ्टी के लिए। तो अब इसकी रीडिंग कर लेते हैं। Circuit breaker, circuit breaker means electricity is the current that makes lights and other appliances in our homes work. Main electricity वो करंट है जो कि हमारे घरों की में लाइटों को, हमारी लाइट्स को और दूसरे आलात जो कि बिजली पे चलते हैं हमारे घर में काम करने में मदद देती हैं, उनको करंट प्रोवाइड करती हैं। It comes from power station. ये कहाँ से आ रहा है? पावर स्टेशन से, जहाँ करंट प्रोड्यूस हो रहा है। वो यूज़ सर्किट ब्रेकर, हम सर्किट ब्रेकर को इस्तेमाल करते हैं तो control main electricity, main electricity से आने वाली बिजली को कंट्रोल करने के लिए, उन पर काबू रखने के लिए हम सर्किट ब्रेकर को यूज़ करते हैं। ये सर्किट ब्रेकर है।
ठीक है, जब ज़रूरत से ज़्यादा अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इसमें से पास आउट होगा, ये ट्रिप हो जाएगा, सर्किट फ़ौरन से ब्रेक कर देगा ताकि कोई चीज़ को, किसी चीज़ को नुकसान ना हो। ठीक है, तो ये थी हमारी रीडिंग। अब अपने क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं। अपने पिछले लेक्चर में हम लोग फर्स्ट फोर क्वेश्चन कर चुके हैं। आज हम लोग question number five and question number six करेंगे। तो क्वेश्चन की रीडिंग कर लेते हैं। वेयर is electricity produce? बिजली कहाँ पैदा होती है? Electricity is produce in our power plants. Electricity हमारे पावर प्लांट्स में प्रोड्यूस होती है। What does a battery contain? एक बैटरी में क्या क्या चीज़ें होती हैं? हमने पढ़ा था कि बहुत से छोटे छोटे सेल से मिलकर एक बैटरी बनती है। A battery contain a group of cell, तो बैटरी के अंदर सेल का एक ग्रुप मौजूद है जिनको मिला के बैटरी बनती है। ये हमारे दो क्वेश्चन थे। मुझे उम्मीद है आपको क्वेश्चंस की और रीडिंग की बहुत अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। अब अपनी डायरी की तरफ चलते हैं। थ्री क्लास अपनी डायरी नोट कर लें। Unit number twelve, page number fifty three and fifty four. मैंने पॉइंट्स जिनकी रीडिंग करनी है उनके नेम भी लिखे हैं। Switch, circuit breaker, reading plus question number five and six, learn plus write. बेटे आपने इन दोनों क्वेश्चंस को अच्छे तरीके से याद करना है, नीटली अपनी नीट कॉपीज पे लिखना है, मैम को अपना होमवर्क भी सेंड करना है। मुझे उम्मीद है आपको आज के लेक्चर की अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।